हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकोन को दबाए हाजिपूर नगर थानांतर्गत दिशुन्यत 10 सितंबर 2023 को राजहनी हत्याकान का सफल उद्भेदन चंद्रकान्त पाठक की रिपोर्ट वैशाली जिला के नगर थानांतर्गत दिनांक 10 सितंबर 2023 को आरेन कॉलेज हाजिपूर के पास चार अग्यात प्रादकर्मियों के द्वारा राजहनी पिता म्याज कोशल साकिन बागा दुलहन थाना नगर हाजिपूर जिला वैशाली को मारकर हत्या कर दी गई थी जिसमें नगर थाना कान संखया 708 बटा तेईस दिनांक 11 सितंबर 2023 धारा 302 बटा 34 भादवी एवं 27 आर्म्स एक दर्ज की गई थी घटना की गंभीरता को देखते हुए पुलिस अधीक्षक वैशाली के निर्देशानुसार अनुमंदल पुलिस पदादिकारी सदर हाजीपूर के नित्रित्व में एक टीम का गठन किया गया जिसमें जिला आसुचना एकाई नगर थाना हाजीपूर एवं गंगाबरिज थाना के द्वारा कार रवाई करते हुए तीन अपराधियों को गिरफतार किया गया है एवं जिसके पास दो अपराद कर्मियों को न्याइक हिरासत में भेजा जा रहा है एवं इस घटना में समलिपतन्य अपराद कर्मियों की गिरफतारी हेतु लगातार चाप इमारी की जा रही है इस घटना के उद्भेदन के लिए सदर उस टीपियों के नित्रित में एक टीम का अगटन किया गया था जिसमें टाउन से चोग और डियाईउ के सभी पतारी कार्यों और कर्मियों शामियों इस टीम के दौरा कारवाई करते हुए इस घटना में अपनी सनलिता को सिपार किया है इनके पास से दो देशी कट्टा, 240 राउंड कार्टूस और इस घटना में प्रियोग दो मोटर साइकल को बरामत किया गया इस घटना में कुछ और भी अप्राद कर्मी शामिल है उनके गिराफ्तारी के लिए अभी छापे मारी की जाते है अत्या का कारण है आपस में पैसे का लेंड में इनके बटवारी का विवाद है पुर में 2019 में यहां एक गोल्ड लूट की घटना घटित हुई थी ये अप् अभी इस स्टेज पर अभी साजा करना हुचितनी हो मुद्यूद फाइनेंस लूट कांड में का मामला जुरा हुआ है बिल्कुल ये उसी में शामिल ये अपराद कर्मी थे इसमें जो इस कांड में जो अपराद कर्मी है वो उस घटना से जुड़े हुए थे और उसी घट अभी बरामद हुआ है कि अभी तक अभी हम लोग कानुस अधान जाली है थेंक्यू